पिता जी जल्दी चलिए वन्ना मैं आज स्कूल में देरी से पहुचूंगा मेरी टीचर बहुत गुसा करती है हाँ हाँ बिटा अभी चलते हैं बस दो मिनिट रुको तबे रमेश की पत्नी कमरे से बाहर आती है और रमेश से कहती है सुनिये जी आज शाम को आप आफिस से जल्दी घर आ जाईएगा यादे न आज आपको मुझे शॉपिंग कराने के लिए लेकर जाना है अरे भागेवान इस महीने हाथ जरा तंग है मेरी मानों तो शॉपिंग का विचार कुछ दिनों के लिए अपने दिमाग से निकाली दो मैं तुम्हें अगले मैंने पक्का शॉपिंग कराने ले जाओंगा अभी मुझे चलना चाहिए वरना राजुको स्कूल पहुंचने में देर हो जाएंगी देखिए जी अब आपके ये बहाने पुराने हो चुके हैं मैं कुछ नहीं जानती आज श्राम को मुझे शॉपिंग करने जाना है मतलब जाना है आगे आपकी मरसी अच्छा ठीक है भागिवान अब तुम पुरा घर सर पर मत उठाओ मैं कुछ करता हूँ इतना कहकर रमेश अपने बेटे राजुको लेकर वहां से चला जाता है घर से निकलने के लिए रमेश जैसे ही अपनी मॉटर साइकल शुरू करता है तब ही उसकी माँ उसे आवाज दे कर कहती है अरे रमेश हाच श्राम के मुझे कुछ पैसे दे देना याद है न मैंने तुछ से कहा था कि मुझे मंदिर में चड़ावा चड़ाना है अरे मा मेरी तनक्वा आने में अभी दस दिन बचे है अभी मेरे पास बिल्कुल पैसे नहीं है हाँ मेरी तनक्वा मिलते ही मैं तुम्हे पैसे दे दूँगा रमिश की मा चेड कर कहती है अरे तेरा दिमार तो खराब नहीं हो गया मैंने तेरे भरोसे मंदिर के पुजारी जी से बादा कर दिया है और तू कह रहा है कि पैसे नहीं है अब मैं पुजारी जी को क्या जवाब दूँगी तुझे तो मेरी इज़त की भी कुछ परवा नहीं है अच्छा ठीक है मा अब तुम गुसा मत करो मैं शाम तक कुछ इंतिजाम करता हूँ इतना कहकर रमेश वहां से चला जाता है फिर दोपेर को जब रमेश अपने दफ्तर में बैठा होता है तब उसे अपनी पत्नी और मां की बाते याद आती है रमेश अपने दफ्तर के एकसाथी मोहन से कुछ रूपे उधार मांगता है अरे भैं मोहन, मेरा एक छोटा सा काम कर दो, मुझे कुछ रूपे की सक्ध जरूरत है मुझे कुछ दिनों के लिए क्या तुम रूपे उधार दे सकते हो अरे रमेश भाई, मैं तुम्हें पैसे उधार तो दे सकता हूँ लेकिन मुझे वक्त पर पैसे लोटा देना वैसे भी मेरा मानना है कि दोस्ती यारी में कभी पैस होगा व्यवार नहीं करना चाहिए ये कहावत तो तुमने सुनी होगी कि उधार प्रेम की कैंची है फिर मोहन रमेश को पैसे दे देता है शाम को घर आकर रमेश कुछ पैसे अपनी मा को देता है और साथ ही अपनी पत्नी को भी शौपिंग कराने बाजार लेकर जाता है रमेश की पत्नी और उसकी मा का स्वभाव जरूरत से ज्यादा खर्चिला होने की कारण दोनों हमेशा बेवज़ा पैसे खर्श करती है फिर एक दिन सुनिये जी अगली हफ़ते हमने छुटियों में कहीं बाहर जाने का प्लान बनाया था आपने पैसों का इंतिजाम कर लिया ना अरे अभी कहां अभी तो मेरे पास बिल्कुल पैसे नहीं है हम कभी और चले जाएंगे देखिये जी मैंने सभी सहलियों से कह दिया है कि मैं बाहर गूमने जा रही हूँ अगर मैं नहीं गई तो सब मुझ पर हसेंगी आप कहीं से भी पैसों का इंतिजाम कीजिए जी इतना कहकर रमेश के पत्नीबासे चली जाती है वहीं दूसरे तरफ रमेश की मा भी तेर्थ यात्रा जाने की जिड करती है और रमेश से पैसे मांगती है फिर अगले दिन रमेश एक सेट से पैसे उधार लेकर अपनी पत्ञी और बेटे को धुगमाने ले जाता है और अपनी मा को भी तिर्थ यात्रा पर भेज देता है लेकिन जैसे ही रमेश अपनी छिटिया बिता कर वापस आता है कर्जदार उसका जीना मुश्किल कर देते हैं इतना ज्यादा कर्ज एक साथ अपने उपर देख रमेश काफी परिशान रहने अगर स्कूल की फीज नहीं भरे गई तो उनके बेटे का नाम स्कूल से काट दिया जाएगा अपने बेटे की स्कूल की फीज भनने के लिए रमेश अपने दोस्त गिरदारी से कुछ पैसे उधार ले ले लेता है और स्कूल की फीज भर देता है रमेश की मा और उसकी पतन खर्चे और घर की जिम्मदारी संभालते संभालते दीरे दीरे रमेश पूरी तरह कर्ज में डूप जाता है और तभी एक दिन दफ्तर में काम करते समय रमेश की तब्यत अचानक बिगर जाती है और वो बेहोश होकर गिर पड़ता है उसे जल्दी से पास के एक अस्पताल मे भरते कराया जाता है रमेश के घरवालों को ये बात पता चल जाती है तो वे सभी अस्पताल पहुँचते हैं अस्पताल के डॉक्टर साहब उने बताते हैं देखिए देर रात तक जागने और जरूरत से ज़्यादा काम करने की वज़ज़ से इन्हें चक्कर आ गया था ब मा, दादी मैं इतना चोटा हूँ फिर भी मैं इतना समझता हूँ कि पिताजी दिन रात दफ्तर में काम करके पैसे कमाते हैं पिताजी अकिला पूरा घर संभालते हैं और आप तोनों अपने फिजल की खर्चों के लिए उन पर दबाव डालते रहते हैं आज पिताजी की आ आखों में आसू आ जाते हैं फिर कुछ दिनों के बाद रमेश की तब्यत एक दम अच्छी हो जाती है और वो पहले की तरह अपने काम पर जाने लगता है रमेश के मा और पत्नी अब उससे किसी प्रकार की कोई तकलिफ नहीं देते और ना ही उससे किसी चीज की मांग करते हैं फिर देखते ही देखते रमेश अपने कर्ज के सारे पैसे चुकातेता है उसकी जिन्दगी पहले की तरह अच्छी हो जाती है और वो अपने परिवार के साथ खुशी-खुशी रहने लगता है शिक्षा हमारे रिष्टे एक तराजू की तरह होते हैं जिसकी दोनों और जिम्मेदारी और समझदारी का वजन बराबर होना चाहिए